Hello everyone, कैसे हो आप सभी लोग। I hope आप सभी लोग ठीक होंगे। साथियों, मेरा नाम है आनंद और आप देख रहे हैं navy Pur academy. साथियों, आज इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं रिजल्ट्स को लेकर। भाई सब जगह रिजल्ट्स को लेकर काफ़ी ज़्यादा चर्चाएं हो रही हैं और बच्चों का डिमांड रहता है भैया प्लीज़ आप वीडियो बनाया करो। तो प्लीज़ कहने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं आप सभी के हेल्प के लिए हमेशा तत्पर रहता हूँ और कुछ ना कुछ आपको हमेशा गाइडेंस करता हूँ, हमेशा कुछ ना कुछ बताता हूँ। तो मैं इस बार भी एक अच्छा टिप्पणी दूंगा रिजल्ट्स को लेकर और कटऑफ को लेकर। साथियों, ऐसा नहीं है कि मतलब ऐसे सिर्फ आपको खुश करने के लिए बोल देंगे, नहीं, बिल्कुल कुछ ना कुछ फैक्टर्स के बेसिस पे मैं बोलूँगा। कटऑफ आपका लो भी जा सकता है, मतलब बिल्कुल तो लो नहीं जाएगा, उतना भी संभव नहीं है, क्योंकि भाई सभी लोग पढ़ रहे हैं, सभी लोग पेपर को अच्छे से कर रहे हैं। ऐसा भी नहीं है कि कटऑफ बिल्कुल बहुत ही कम जाएगा। भाई मैं आपको बताऊंगा कुछ हद तक चीज़ें इतना अच्छा क्लियर कर दूंगा कि आपको देखने के बाद एकदम जो भी चीज़ें होगी डिट्टो एकदम रिजल्ट से मैच होगी। तो चलिए बात करते हैं कि आपका रिजल्ट कब आएगा। तो इस तरीके की चीज़ों जैसे वायरल हो रहा है कि आपका 28 फरवरी को एकदम रिजल्ट आ जाएगा, आज ही यानी आपका रिजल्ट आएगा। भाई ऐसा कुछ भी नहीं है, not a official, ये ऑफिशियल नहीं है मेरा भाई। देखिए ऐसा है ना कि गूगल पर कोई भी साइट कुछ भी अपलोड कर सकते हैं, तो ये not a official, ये ऑफिशियल नहीं है कि आज ही आएगा। बट हाँ, ये मैं आपको कहूँगा कि आज कल कभी भी आ जाएगा, आपको बस आपको रेगुलरली चेक करते रहना है। यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर 28 मार्च दिया गया है। भाई 28 मार्च को रिजल्ट आएगा, तो यानी PFT वगैरह स्टेज 2 कब होगा, स्टेज 2 कब होगा यार, स्टेज 2 भी तो होना है, तो इतना ज़्यादा लेट संभव नहीं है। तो ये कटिंग भी मतलब फेक है, ठीक है ना। तो ये दोनों जो भी वायरल है ना, ये सभी फेक हैं। तो फाइनली अब हम लोग जान लेते हैं कि आपका रिजल्ट कब आएगा। तो भाई आपको परेशान नहीं होना है, कभी भी आपका रिजल्ट आ जाएगा। बस आपको सिर्फ और सिर्फ क्या करना है, चेक करते रहना है, चेक करते रहना है। और आप लोग चेक करिए या ना करिए, बाकी हमारी टीम तो करती रहती है, हर एक 5 मिनट पर साइट देखती है कि भाई सबसे पहले मतलब रिजल्ट जो है ना, आपका रिजल्ट सबसे पहले मैं बताऊंगा, ये जान लीजिए। और हमेशा बताता हूँ जो भी अपडेट आता है नेवी से या कोस्ट गार्ड से। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए मेरा भाई। और हाँ चलिए तो जान लेते हैं कि रिजल्ट आपका आखिर कब आएगा। भाई मार्च में भी आएगा ना, तो उतना ज़्यादा लंबा टाइम नहीं खींचेगा, विदिन 10 मार्च से पहले इनको रिजल्ट दे देना चाहिए। 10 मार्च से पहले इनको रिजल्ट दे देना चाहिए, यानी आप समझ लो कि होली से पहले आपका रिजल्ट आ जाएगा हाथों में और बिल्कुल खुशियाँ मनाना है। तो ये सभी चीज़ें हैं साथियों, तो 10 मार्च तक वेट कर लीजिए। बाकी देखिए कोई फिक्स टेंटेटिव डेट नहीं दिया गया कि 10 मार्च ही आएगा या 7 मार्च को ही आएगा, नहीं, ऐसा है कि इसके बीच कभी भी आज आ सकता है, ठीक है ना। अभी आज भी आ जाएगा तो शाम तक आ जाएगा, कल भी आएगा तो शाम तक आ जाएगा, मतलब कभी भी आएगा ना तो 5 बजे शाम को, मतलब 5 बजे शाम को आप लोग हर एक दिन एक बार 5 बजे शाम को साइट चेक कर दीजिए। कौन सा साइट चेक करना है मेरा भाई? अग्निवीर नेवी, Veer navy cdac.in। तो साथियों ये साइट चेक करना है, ऐसा नहीं कि मतलब वो फेक साइट पर आपको कुछ भी दिखा देगा, 28 फरवरी दिखा देगा या फिर कभी 28 मार्च दिखा देगा। तो भाई इस तरीके की चीज़ों से बचना है। और चलिए अभी तो जान लीजिए कि आप रिजल्ट आपका मतलब कभी भी आ जाएगा, आप लोग परेशान मत होइए। बाकी कोई भी अपडेट नहीं होता है। और कोई कहेगा कि भैया आप अपडेट दे दो, तो भाई मैं आपको बता दूं कि हम लोग कुछ अपडेट नहीं दे सकते हैं, इंटरनल मामला है जो है, हम लोग कुछ ज़्यादा रिवील नहीं कर सकते हैं यहाँ पर यूट्यूब पर, क्योंकि ये पब्लिकली प्लेटफॉर्म है। अगर देखिए बात ऐसी है कि डिफेंस में क्या होता है ना कि आपको ना तो यहाँ पर कुछ कहा जाएगा और ना ही किसी का सुना जाएगा, सीधे सीधे मतलब कुछ यहाँ पर नहीं देखा जाएगा, आपको सीधे सीधे यहाँ पर प्रेजेंट कर दिया जाएगा कि हाँ ये आपका रिजल्ट हुआ, आइए चेक कर लीजिए। ऐसा नहीं कि इस डेट को आपका रिजल्ट आएगा, यहाँ पर कुछ भी चीज़ें रिवील नहीं की जाती है, डायरेक्ट प्रेजेंट की जाती है, इसी का नाम है डिफेंस। फ्रेंड्स चलिए अब बात कर लेते हैं कि आपका कट ऑफ लो क्यों जा सकता है। तो इसके कई रीजन्स हैं। आप देखे होंगे कि ऑनलाइन जब भी पेपर होता था तो कट ऑफ 50 से तो ज़्यादा कभी जाती ही नहीं थी, शायद ही कोई स्टेट था जिसका 50 से ज़्यादा जाता था, और सबका लगभग लगभग आपका बिहार 44, यूपी 46 लाइक this ऐसा ही कट ऑफ होता था। तो बिल्कुल भी ऐसा ही कट ऑफ इस बार भी होने वाला है, भले थोड़ा पेपर का लेवल हार्ड है तो कंपटीशन भी तो थोड़ी बड़ी है, मतलब ओवरऑल 50 के नीचे ही कट ऑफ रहेगा और 40 से ऊपर है तो आपका चांसेस है होने का, इतना समझ लीजिए कि इसके बीच में ही रहेगा। और कोई शायद ही ऐसा स्टेट होगा ना जो उसका कट ऑफ मान कर चलो कि 50 से ऊपर जाएगा, जैसे राजस्थान का जा सकता है और फिर से आपका हरियाणा का जा सकता है, फिर से बाकी कोई स्टेट का उतना चांसेस नहीं है। बाकी सब लोग 40 के प्लस में है ना तो सबका हो जाएगा। बाकी ये सभी चीज़ें समझ गए होंगे। एमआर वाले के लिए बताते हैं 35 कट ऑफ सफिशिएंट है, बहुत ज़्यादा हो जाएगा, 35 कट ऑफ रहेगा सभी स्टेट्स के लिए नहीं, बाकी सभी स्टेट के लिए 30 भी कट ऑफ रहने वाला है। कुछ स्टेट जैसे आपका साउथ से आते हैं तो आपका 30 रहेगा, 28 भी रहेगा, 27 भी रहेगा तो हो जाएगा। बाकी अगर आप नॉर्थ से भी हैं तो हो जाएगा। अगर जितने भी बाकी नॉर्थ साउथ को छोड़कर जितने भी स्टेट हैं अंदर 30 से लेकर 35 तक के बीच में है तो आपका एमआर का भी कट ऑफ क्लियर हो जाएगा। तो ये सभी चीज़ें समझ गए होंगे। बाकी कट ऑफ लो जाने की क्यों बातें हम कह रहे हैं, क्योंकि पहला चीज़ कि पेपर का लेवल जो है ना एकदम बिल्कुल हाई है, पेपर का लेवल हाई है और प्लस में क्या है भाई, प्लस में है निगेटिव मार्किंग। क्या है, निगेटिव मार्किंग है। तो ये सभी चीज़ों को लेकर पेपर का जो है ना एग्जाम का कटअप जो है ना एकदम लो जाएगा। बाकी ये सभी चीज़ें आपको समझ में आई होगी। तो बाकी जो भी है नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।
फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं कोस्ट गार्ड के बेस्ट बुक के बारे में, जो कि चक्षु पब्लिकेशन की होने वाली है। तो चक्षु पब्लिकेशन ने फाइनली लॉन्च कर दिया नाविक, डीवीजीडी, यांत्रिक तीनों के लिए एक कंप्लीट बुक, जो कि आपका सेक्शन फर्स्ट जो होता है ना एग्जाम 60 नंबर का पेपर होता है, वो पेपर को आप ये बुक कवर करेगा, जिसमें आपका यहाँ पर देख सकते हो कि पूरा सिलेबस जो कवर्ड है 100% और 3000 प्लस MCQ दिया गया है साथियों। तो कहीं ना कहीं आपके लिए ये बुक बहुत ही अच्छा कारगर हो सकता है। तो ये देखिए पूरा सब्जेक्ट दिया गया, तो आप इसको परचेज कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। और साथ ही साथ जो है ऑफलाइन मार्केट से भी आप खरीद सकते हो, ठीक है ना।